Hello guys, welcome to my youtube channel. आज एक और तड़कते भड़कते न्यूज़ गाड़ी के रिगार्डिंग मैं लेके आ चुका हूँ अपने चैनल पे। तो एक गाड़ी लॉन्च होने वाली है, उसका नाम है Honda City. Honda City आपने सोचा Honda City, लेकिन Honda City normal Honda City नहीं है। ये एक Honda City की hybrid गाड़ी है जो लॉन्च होने वाली है इंडिया में। बाहर तो ऑलरेडी लॉन्च है, तो इसका बीच में बात आई थी कि पता नहीं इंडिया में लॉन्च होगी कि नहीं होगी, बट ऑफिशियली अब Honda ने बता दिया है कि चौदह अप्रैल को इंडिया के अंदर ही लॉन्च होने वाली है। तो hybrid, hybrid सबसे पहले ना hybrid का मैं आपको मतलब समझाने की कोशिश करता हूँ। hybrid मतलब एक ऐसी चीज़, एक ऐसी चीज़ जो किसी भी दो एलिमेंट से बन के बनी हो, मतलब उसमें मैकेनिकल इंजन भी होगा hybrid में और साथ ही साथ आपका बैटरी ऑपरेटेड भी होगी वो गाड़ी, ठीक है। और ये कैसे कैसे चलेगी आगे, इसमें क्या है क्या क्या नहीं होगा, क्या क्या इसके एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज रखे हैं। तो मेरे हिसाब से जो उस पर प्राइस रेंज होंगी वो अट्ठारह से बीस के बीच में या फिर पंद्रह से बीस के बीच में या पंद्रह से अट्ठारह के बीच में ही hybrid आने वाली, क्योंकि hybrid टेक्नोलॉजी थोड़ी सी महंगी है, बट ये एक कंप्लीट hybrid कार होगी, ठीक है। और बहुत एक्साइटमेंट है मुझे इसको लेके, क्योंकि आ, ऐसी Affordable Hybrid कार अभी तक नहीं आई है, क्योंकि बहुत अफोर्डेबल गाड़ी है, ठीक है। तो Honda City ने इसका नाम रखा है Honda City E H E V, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बताया कि चौदह अप्रैल को इंडिया में लॉन्च होने वाली है। और मैं आपको थोड़ा सा इंजन स्पेसिफिकेशंस, जहाँ पे मेरा मेन कंसर्न रहता है हमेशा, मैं आपको बता देता हूँ। तो ना इसमें one point five in, one point five जो पहले आप, आपका पेट्रोल इंजन आता था इसके अंदर, तो वैसा ही इंजन है, वन पॉइंट फाइव लीटर का four cylinder naturally aspirated engine है, ठीक है, पेट्रोल इंजन है। और इसी के साथ साथ के इलेक्ट्रिक मोटर्स भी इस, इसी इंजन के साथ है, इलेक्ट्रिक मोटर्स भी दी गई है दो, और एक लिथियम आयन बैटरी। तो अगर सिर्फ पेट्रोल इंजन की बात करें तो वो प्रोड्यूस करता है नाइन्टी सेवन हॉर्स बी एच पी और one twenty seven N M का टॉर्क। और अगर हम इसी इंजन को कंबाइन करते हैं इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन के साथ, तो एक सौ आठ बी एच पी और दो सौ तिरपन एन एम का टॉर्क ये प्रोड्यूस करता है। ये मतलब ऐसा नहीं है कि आप इसे डिसाइड करेंगे। अब जहाँ तक मुझे पता है कि इसमें ऑटोमेटिकली कार डिसाइड करेगी कहाँ को उसको इलेक्ट्रिक पे चल रहा है, कहाँ उसको पेट्रोल इंजन पे चल रहा है। तो फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, साथ ही साथ पावर डिलीवरी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। और ये जो इंजन है वो seven speed D C T engine के साथ आएगा, ठीक है। तो और इंजन का पर्पज़ यही है कि आपको पावर आउटपुट बहुत ज़्यादा देना, साथ ही साथ फ्यूल एफिशिएंसी एफिशिएंसी भी बढ़ाना, कि अब जैसे जैसे फ्यूचर हम जाते जा रहे हैं आगे तो मोस्टली डीजल जो है वो बंद होता चला जाएगा, और जो पावर जो पेट्रोल है, सी एन जी और इलेक्ट्रिक और hybrid, ऐसी कारें आगे आनी शुरू हो जाएगी। गवर्नमेंट भी ये चाहती है थोड़ा एनवायरमेंटल फ्रेंडली करने के लिए। बाकी इसके अंदर इंटीरियर काफ़ी चेंज होने वाला है, और आप इसके चाहे इसमें मोड्स भी आएंगे, सच है जैसे स्पोर्ट मोड हो गया आपका, इकॉन मोड हो गया, मतलब कि पावर आउटपुट आपको कहाँ पे ज़्यादा चाहिए कहाँ पे कम चाहिए, तो उस हिसाब से मोड पावर भी आउटपुट, अगर पावर आपकी बढ़ेगी तो सिंपल सी बात है आपके फ्यूल एफिशिएंसी में फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। जैसे नॉर्मल गाड़ियों में आता है इको स्पोर्ट्स, तो इसी तरह के इसके अंदर मोड आने वाले हैं। बाकी इसमें एक मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले एम आने वाली है, और बाकी फ्यूल इकोनॉमी और जो नॉर्मल जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सारी आपको मिलने वाली है। और इसमें आ, हो सकता है कि adas जैसी भी फीचर आ जाए, क्योंकि थोड़ी सी महंगी हो जाएगी सेगमेंट की गाड़ी, ठीक है। बाकी जैसे भी लॉन्च होगी मैं आपको इन्फॉर्मेशन कर देता हूँ चौदह अप्रैल को जो फीचर और दिखाई देंगे मैं गाड़ी के अंदर। बाकी इसमें यह है कि भाई सियाज के साथ स्कॉडा स्लाविया और वोल्क्सवैगन वर्चस के साथ ही ये गाड़ी जो है आपको कंपेयर हम इसको करेंगे, राइवलरी आ रही है वैसे गाड़ी। और बाकी मई जून में गाड़ी ये ऑन रोड मतलब आपको मिलने स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और इसमें जो मेन फंक्शन है वो है <clears throat> और अगर हम इसकी बात करें यार फ्यूल एफिशिएंसी की, तो वैसे तो कंपनी कह रही है अट्ठाईस तक, तो मैं तो भाई ट्वेंटी से अट्ठाईस के बीच में ले चल रहा हूँ, तो अट्ठाईस तक का एवरेज आपको गाड़ी के अंदर मिलेगा। और कुछ इंटरनल मतलब जो गाड़ी के अंदर बेसिक बेसिक features होते हैं वो तो आपको मिलेंगे, इतने प्राइस कंपनी ले रही है। तो इसके अंदर जैसे एट इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा, honda की सेंसिंग टेक्नोलॉजी है जिसमें एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो ये सब आपको मिलेंगे, Alexa remote control, automatic climate control, connected car technology. Connected car technology मतलब ये हो गया कि आपकी इलेक्ट्रिक सनरूफ हो गई, connected car technology different thing है, इलेक्ट्रिक सनरूफ हो गई, एम्बियंट लाइटिंग हो गई, रिमोट स्टार्ट स्टॉप हो गया, ये सारे इतने सारे features के अंदर आने वाले क्योंकि अट्ठारह से बीस लाख का प्राइस इसमें आएगा आएगा, इतने मुझे features में लग रहे हैं, ठीक है। अगर हम सेफ्टी की बात करें तो Honda सेंसिंग टेक्नोलॉजी है इसके अंदर, जैसे कि आपका लेन डिपार्चर वार्निंग हो गई, ऑटो हाई बीम असिस्ट हो गया, लेन असिस्ट हो गया, adaptive cruise control, front collision warning, तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर कंपनी दी है सेफ्टी features में। तो एक काफ़ी धमाकेदार पैकेज में आने वाली है। अब डिपेंड करता है इसकी प्राइसिंग पे और इसकी आफ्टर जो आप जो सर्विस होती है, सर्विस कॉस्ट कितना पड़ता है, क्योंकि यार hybrid है तो ऑब्वियस थोड़ा सा हो सकता है ऊपर नीचे उसकी service cost normal Honda City से, उसके बारे में हम कभी फिर बात करेंगे जब पूरी इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो आपको लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.